Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे Indian Geography या फिर भारतीय भूगोल से रिलेटेड जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs है उन सब के बारे में, जो कि आपके कई सारे एग्जाम जैसे UPSC, State PCS, Railways, SSC, NDA, CDS, इन सब के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। और एज ऑलवेज ये सारे MCQs दोनों लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश में, आप सबके लिए अवेलेबल होंगे। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. So हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि इंडिया में वैसे तो कई सारे टाइप के फॉरेस्ट पाए जाते हैं, बट सबसे ज़्यादा परसेंटेज जो किस फॉरेस्ट के द्वारा कवर की जाती है। सो, जो ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट है, जिसको कि उष्णकटिबंधीय फॉरेस्ट भी हम बोलते हैं या फिर उसको मॉनसून फॉरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है, वो बेसिकली एनुअल रेनफॉल जहाँ पे 70 से 200, 70 से 200 सेंटीमीटर्स तक की होती है, ऐसे रीजन्स में पाए जाते हैं, जैसे कि शीशम है, महुआ है, साल, टीक, बम्बू या फिर उसके अलावा सैंडलवुड्स जो होते हैं, इस टाइप के जो इम्पोर्टेंट ट्रीज होते हैं ये सारे पाए जाते हैं। और इन सब के द्वारा सबसे ज़्यादा जो एरिया है वो कवर किया जाता है इंडिया के फॉरेस्ट का। और जो ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट है इसके भी जो मेजरली दो पार्ट जो हैं वो सबसे ज़्यादा कवर करते हैं, जैसे कि जो मॉइस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट है और जो ड्राई डिसीडियस फॉरेस्ट है, इन दोनों के द्वारा सबसे ज़्यादा पोर्शन कवर किया जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा A, tropical deciduous forest. So next question है जिसमें बेसिकली चार सिटीज दी गई हैं, उन सबको वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में हमें दर्शाना है और उसके बाद में ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले जो फर्स्ट है वो दी है बिलासपुर। बिलासपुर जो है जो कि छत्तीसगढ़ में आता है, ठीक है, छत्तीसगढ़ एमपी के जस्ट राइट में होता है। उसके बाद सेकंड में दिया गया है रांची। रांची जो है हमारे झारखंड में, तो वो यहाँ पे आ जाएगी। ओके, उसके बाद में थर्ड दिया गया है भोपाल। भोपाल जो है छत्तीसगढ़ से पहले आ जाएगी, ठीक है, वेस्ट में यहाँ पे। और जो जोधपुर है वो राजस्थान में, तो वो एकदम इधर आ जाएगी। तो यहाँ पे आ जाएगा 4 3 1 2। सो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली ये पूछा गया है कि एक प्लेस है जिसको कि नूनमती के नाम से भी जाना जाता है, तो वो किस चीज़ से रिलेटेड है। तो ये जो है नूनमती या फिर जिसको नून माटी भी बोलते हैं, ये बेसिकली एक पेट्रोलियम इंडस्ट्री है जो कि असम में लोकेटेड है और ये इंडिया की फर्स्ट ऑयल रिफाइनरी है, ठीक है, जिसको कि कमीशन किया गया था इंडियन ऑयल कंपनी लिमिटेड, जिसको कि अब इंडियन ऑयल कॉर्पोरेट लिमिटेड के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, पेट्रोलियम इंडस्ट्री। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया है कि जो बेनीहाल पास है वो किस स्टेट में लोकेटेड है। सो बेनीहाल पास है जो कि एक माउंटेन पास है जो बेसिकली जो पीर पंजाल रेंज है उसके पास में लोकेटेड है। अप्रोक्सीमेटली 2800 मीटर्स की हाइट पे। ये इसका मैक्सिमम एलिवेशन है। और ये जो माउंटेन जो है, माउंटेन रेंज, यहाँ पे पीर पंजाल रेंज की बात करें, ये बेसिकली कश्मीर वैली जो कि इंडिया के जम्मू कश्मीर में है उसको आउटर हिमालयज के साथ में कनेक्ट करती है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, जम्मू कश्मीर में। जो बैनीहाल पास है वो जम्मू कश्मीर में है, जो कि पीर पंजाल जो रेंज है उसके पास में लोकेटेड है। सो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया है कि ये चार ऑप्शंस दिए गए हैं, चार रिवर्स के नाम है, इनमें से सबसे बड़ी रिवर कौन सी है। डक्कन सिस्टम की बात कर रहे हैं यहाँ पर, जो डक्कन सिस्टम की रिवर्स है उन सब में सबसे बड़ी रिवर कौन सी है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो गोदावरी रिवर है जिसकी लेंथ जो है अप्रोक्सीमेटली 1465 किलोमीटर की है, जो कि इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट रिवर है। और जो डक्कन सिस्टम है या फिर डक्कन सिस्टम है जो रिवर्स का, वहाँ की डक्कन सिस्टम की लॉन्गेस्ट रिवर है जिसका नाम है गोदावरी। ये बेसिकली जो महाराष्ट्र है वहाँ का जो नासिक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से ओरिजिनेट होती है, फिर उसके बाद में ईस्ट में फ्लो करती है डक्कन प्लेटाउ की तरफ, और फिर बाद में बेंगो बे ऑफ बंगाल जो है जिसको बॉब बोलते हैं वहाँ पे जाके गिर जाती है, जिसको कि दक्षिण रिवर के नाम से भी या फिर गौतमी रिवर के नाम से भी जाना जाता है। और इसकी जो मेजर ट्रिब्यूटरीज की अगर हम बात करें, जो इसकी सहायक नदियाँ होती है जैसे कि मंजरा है फिर इंद्रावती जो है, ये इसकी मेजर ट्रिब्यूटरीज रिवर है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, गोदावरी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे सॉइल्स के टाइप दिए गए हैं और ये पूछा गया है कि इंडिया का जो एरिया है सबसे ज़्यादा किस सॉइल के टाइप से कवर किया जाता है। जो एलुवियल सॉइल जो है जिसको कि जलोढ़ मिट्टी बोलते हैं, उसके द्वारा 40% जो सॉइल है इंडिया की वो कवर की जाती है और ये काफ़ी बड़ा मेजर पोर्शन है जो एक सॉइल के द्वारा कवर किया जाता है। ये मेनली जैसे गंगा प्लेन्स जो है या फिर रिवर वैलीज के जो रीजन्स है वहाँ सब पे ज़्यादा पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा एलुवियल सॉइल या फिर जलोढ़ मिट्टी, ए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली यहाँ पे ये पूछा गया है कि एक रिवर का नाम पूछा गया है कि इनमें से कौन सी वो रिवर है जो राजस्थान से ओरिजिनेट होती है, राजस्थान से स्टार्ट होती है और गुजरात में डिसअपियर हो जाती है। सो जो लूणी रिवर है वो राजस्थान का, जैसे ये राजस्थान है, राजस्थान का जो वेस्टर्न सेक्शन है जहाँ पे कि अरावली रेंजेस है, यहाँ से वो स्टार्ट होती है जो अजमेर के पास में है, और ये बाद में जाके जो गुजरात है उसके जो रन ऑफ कच्छ है, कच्छ की खाड़ी, वहाँ पे जाके गिरती है। अप्रोक्सीमेटली 530 जो किलोमीटर से इतनी डिस्टेंस इसको द्वारा तय की जाती है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, लूणी नदी।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे बेसिकली ग्लेशियर्स दिए गए हैं, चार ग्लेशियर्स, उनको हमें वेस्ट ईस्ट से वेस्ट में, ठीक है, ईस्ट से वेस्ट डायरेक्शन में, इधर से इधर डायरेक्शन में हमें इनको सेट करना है बेसिकली, और फिर उसके बाद में हमें अपना करेक्ट ऑप्शन चेक करना है। तो फर्स्ट जो है वो है सियाचिन। तो सियाचिन का ग्लेशियर है वो है जम्मू कश्मीर में, ओके। तो जम्मू कश्मीर में तो वो एकदम वेस्ट पोजीशन पे आ गया, ओके। इसके बाद में सेकंड दिया गया है गंगोत्री। गंगोत्री ग्लेशियर जो है वो बेसिकली उत्तराखंड में है, ठीक है, उत्तराखंड में, तो ये सेकंड पे आ जाएगा अभी तो। अब थर्ड की बात कर, थर्ड है बारासिगरी। जो बारासिगरी का ग्लेशियर है वो है हिमाचल प्रदेश में, पर जो हिमाचल प्रदेश है वो अगर वेस्ट से ईस्ट से वेस्ट में हम जाते हैं तो बीच में पड़ता है, वो उत्तराखंड से आगे पड़ता है बेसिकली। तो जो बारासिगरी जो ग्लेशियर है वो भी इनके बीच में आ जाएगा, ओके। तो अभी यहाँ पे ये तो हो गया हमारा वन, ठीक है, ये टू, ये थ्री, और उसके बाद में फोर्थ दिया है रणथोंग। जो रणथोंग ग्लेशियर है वो पड़ता है सिक्किम में, तो सिक्किम एकदम इधर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर। तो अब हम इसको देखें तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे four two three one B. So next question है कि इंडिया का जो नदर्न मोस्ट पॉइंट है उसको किस नाम से जाना जाता है। जो कि इंडिया का उत्तरी बिंदु जो है एकदम है उसको इंदिरा कोल के नाम से जाना जाता है, जो कि जम्मू कश्मीर की जो यूनियन टेरिटरी है वहाँ पे लोकेटेड है। जम्मू कश्मीर में बेसिकली एक माउंटेन पास है इंदिरा रिज पे, जो इंदिरा रिज जो कि सियाचिन मुजताग में है, जो काराकोरम रेंजेस पे बेस्ड है, तो वहाँ पे ये लोकेटेड है, इसको बोला जाता है इंदिरा कोल। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा B. So next and last question इस सेगमेंट का, जो मालवा प्लेटाउ जो है या फिर मालवा का पठार जो है वो बेसिकली किन किन स्टेट्स के बीच में फैला हुआ है, कहाँ तक फैला हुआ है। तो ये नॉर्मली जो मध्य प्रदेश का जो रीजन है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, रफ मैप है, ये राजस्थान है, यहाँ पे गुजरात है, ठीक है, इसके नीचे यहाँ पे महाराष्ट्र आता है और ये इधर आता है एमपी। तो ये वाला जो रीजन है राजस्थान, गुजरात और एमपी के बीच का जो रीजन है, यहाँ पे ये लोकेटेड है मालवा प्लेटाउ या फिर मालवा का जो पठार है वो। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, ओके। तो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट MCQs Indian Geography से related. Hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.